अिटेटी पहले दिन से जिस दिन से 8 किया था तो उस दिन से हम उसकी पुलीस कर्षेड़ी के लिए गौहर लगा रहे बेकिन उसकी पुलीस कर्षेड़ी जब नहीं मिली तो नेचरली हम ऊपर गए से रिवीजन कोड में गए और कल रिवीजन कोड की शाम को यह ओडर आई कि उसकी पुलिस कश्टडी के अप्लेशन के बारे में नीची के कोड दुबारा सुनवाई ले और जो भी कुछ उसके अंदर निर्श देने हो पारिद करें तो उस बिना पर उस ओडर के बिना पर आज हम लोगों ने हमारा सरकार का और पुलिस का पक्ष फिर से रखा फिर से हमने आज कोड को इस गुवार को लगाई कि इस ओफेंस में जो कुछ भी इंपोर्टेंट इविडेंस जुटाना है जमा करना है उसके लिए किस प्रकार इस जो हमने हमारे तरफ से किया हुआ है उस सब पेपर्स देखके कोड ने उसको कंसिडर सब कुछ किया और फाइनली आज जिस आरोपी के पुलिस कस्टडी के लिए हम आभी तक थुड़ा सा जिद्दोजाद कर रहे थे उसको आज कोड ने 20 तारिक तक पुलिस कस्टडी के हि करने का तो शायद वो वापिस से पीसी मांगने की नौबत नहीं आती लेकिन इनकी कोशिश और उसमें हमारा हाथ दोनों को सफलता मिली है और यह सफलता बहुत बड़ी सफलता है क्योंकि जुडिशिल कस्टडी से पुलिस कस्टडी और सबसे बड़ा धन्यवाद मेरा रह है हम सब के आभारी है जिनोंने हमें सचाई की साथ दिये और अब पुलिस कस्टडी चार दिन की है इन्वेस्टिगेशन प्रोग्रेस होगा और धीरे धीरे हम जो चाह रहे थे कि सारी सचाई सामने आए बहुत सारी चीज़े है जो अभी तक इन्वेस्टिगेशन में करते हैं हमने हमारा काम कर दिया है अब पूरा-पूरा पुलीस के हाथ में है कि कैसे इस केस को और स्ट्रोंग कर सकते हैं और हम सब जैन्योन चीज़े कर रहे हैं को ही नहीं कि फेक है या कुछ ऐसी चीज़े तो जैन्योनी हम जो लड़ाई लड़ रहे हम चाहते है कि कि सावन्त को न्याय नहीं मिला एक हिंदुस्तान की महिला जो पिडी है तेमेई हैं और दियास रचा गया है पहले शादी होती है फिर बार एक मैं रहने इसा हुआ है कि पहले सुहाग रात हुई यह फिर शादी हमोइन तो मिसका प्यस्टान गाई मेरे जी सब्सक्राइब में। जो भी मेरी धारायें हैं वो के सबीफ होगी। पुलीस कशचीरी में ही सबीफ ऑगी। इन्हों कि यह लोग वकील और इन्हों कि शानपत्ती करके पहले इनको पता नहीं। कि हमारे जो हिंदुस्तान के जो हमारे अंदेरी कोट के जो सरकारी वकिल जो है कितने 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 महारत ही है मैं इन सब का धन्यवाद कहूंगी पीपी साब का धन्यवाद कहूंगी फालगुनी जी का जो मेरी एड़ोकेट है अशोक सरोगी साब का धन्यवाद और वाहिद भ से मुझे मुझे ऐसा लगता है मेरे साथ यह सर मेरे भाई बेहन खड़े हैं एक रुपे का कोई फाइदा ना देखते हुए यह लड़े हैं और मुझे न्याई दिलाया है पुलिस कस्टड़ी इस वेरी इंपॉर्टेंट तो मैं सर आपके तो चरन सबस्ट करना चाहूंगी क मैं पेड़ित हूँ सच्चा ही आप लोग जच साब के सामने लाए से कुछ नहीं उन्होंने सिर्फ ऐसे गुसे से देखा अभी सड़ेली उनका कोई बंदा आया और कुछ बोल रहे थे इतने में भाई ने बोला यह कौन है इतना करीब कौन आ रहा है तो मुझे मैंने होगे अंदर कोट में चली को